हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ कृतिका और आप सबका अपने YouTube channel cooking with Kritika में स्वागत है। तो आज हम लोग मटर पुलाव बनाएँगे। तो ये रेसिपी बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ होने वाले हैं, उसकी लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अभी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मटर पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में लगभग दो चम्मच जितना ऑयल गर्म कर लिया है। आप इसकी जगह पे घी भी यूज़ कर सकते हो। अभी इसमें खड़े मसाले ऐड कर लेना है। खड़े मसालों में मैंने लिया है दो तेज के पत्ते, दो दालचीनी के टुकड़े, चार पाँच लौंग, चार पाँच काली मिर्च और हाफ़ चम्मच जीरा लिया है और दो सूखी लाल मिर्च ली है। अभी ये खड़े मसाले इसमें ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। अभी इसमें स्लाइसेस में कटा हुआ एक ऑनियन ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। अभी इसको मीडियम फ्लेम पे लगभग तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेना है। फ्राई करते टाइम इसको इस तरह से बीच बीच में स्टर करते रहना है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो यहाँ पे ऑनियन को मैंने मीडियम फ्लेम पे लगभग तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लिया है। अभी इसमें मटर के दाने ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ कटोरी फ्रेश मटर के दाने लिए हैं। अभी ये मटर के दाने इसमें ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। अभी इसको मीडियम फ्लेम पे लगभग चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेना है। फ्राई करते टाइम इसको इस तरह से बीच बीच में स्टर करते रहना है। तो यहाँ पे मटर के दाने को मैंने मीडियम फ्लेम पे लगभग चार मिनट तक फ्राई कर लिया है। अभी इसमें एक कटोरी बासमती राइस ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। अभी इसमें हाफ़ चम्मच नमक ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अभी इसमें टू एंड हाफ़ कटोरी यानी कि ढाई कटोरी पानी ऐड कर लेना है और मिक्स कर लेना है। अभी इसको हाई फ्लेम पे लगभग पाँच मिनट तक कुक कर लेना है। तो यहाँ पे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं, ओपन करके देख लेते हैं। अभी इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अभी इसको मीडियम फ्लेम पे लगभग छः से सात मिनट तक कुक कर लेना है। तो यहाँ पे इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे लगभग सात मिनट तक कुक कर लिया है। अभी गैस की फ्लेम को लो कर देना है। लो फ्लेम पे लगभग तीन से चार मिनट तक कुक कर लेना है। तो यहाँ पे लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं, ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये मटर पुलाव बन के रेडी है। अभी गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेना है और इसको ढक के चार से पाँच मिनट तक साइड में रख लेना है और बाद में इसको सर्व कर लेना है। तो यहाँ पे लगभग चार मिनट हो चुके हैं, अभी इसको ओपन कर लेते हैं। अभी ये मटर पुलाव पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अभी इसको प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मटर पुलाव मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है। तो ये रेसिपी बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं उसकी लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.